जहां से आ सकते हैं, तो चली, आज की example करते हैं sequence की, तो जहेख sequence की example, एक ऐसे example है, जो आपको exam में भर जाएगे, आपको देखने के अकस आपको पुछा जाता है, कि through there is the sequence of this kind this is any fraction है आपके पास is number one monotonic आपके पास three part आ रहे है एक साथ आ रहे है कि आपने monotonic show करना है आपने bounded show करना है आपके पास it is convergent तो जहाँ पर कुछ example में आपको simple convergent पूछेंगे और जहाँ पर एक particular example थी जिसमें उन्होंने कहा कि आप show कर दीजिए कि इसके limit 2 आए 3 है तो जह थोड़ी सी difficult होती है convergent के हमारे पास जदि हमें discuss करें तो मैंने difficult one को लिया जदि आप जह समझ गे तो मैं आपको बता दूँगा कि बाकी example को आपने कहां पर stop करना तो ज़िए start करने वाले है तो आपने प्यारी से face पर वो प्यारी से smile लेकर आए और देखे त्यान से कहां से start करना तो number one तो मारा जो first target होता है कि monotonic sequence क्या होती है जैसे monotonic आपके mind में जहां आपने word देखा तो आपने गवराना नहीं है आपके mind में जहां से subtly definition आने चाहिए कि any sequence is set to be monotonic आप अपनी next जो term आ रही sequence की उसको previous के साथ match किएगा जैसे next आपकी term previous से larger आ रही तो वो increase कर रही है जैसे smaller आ रही है तो वो decrease कर रही है अब हंडा गया कि हमने check कैसे करना होता है तो आप always कहां से start करेंगे मैं आपको framework set करने वारा हो जहां पर आप always कहां से start करेंगे आप अपनी maximum value जो भी आपके पास है next value और previous value का difference है करें ज़िए difference positive आएगा तो हमारा वो obviously जो हमारी next value आप ग्रेटर होगी ज़िए difference negative आएगा तो वो decrease होगी तो जहां से start करते हैं मारे पास क्या है तो prove करना कैसे है तो सबसे फ़री आप लेट कर लिजे कि हमें a n दिया हुआ है that is 2 n minus 9 over 3 n plus 1 उसके साथ के आपके पास a n plus 1 कितना आजाएगा अपनी next value term जहां पर find गानी that is 2 into n plus 1 minus 9 over 3 into n plus 1 plus 1 आजाएगा after simplification जहां पर आपके plus 2 n plus 2 that is minus 7 हो जाएगे और यहां पर 3 n plus 3 plus 4 आपके पास हो जाएगे तो आपने दो term जहां पर लिख देंगे है ठीक है two terms हमने जहां पर लिख चुके है तो अब जैसे इन term को हमने लिखा है तो हमने जहां पर इनका जो difference है उसको check करना तो यह फर आपने always ऐसा ही करना जब आपको monotonic की बात की होगी तो आपने इन दोनों का difference जदी positive है तो जह monotonic increasing जदी negative है तो जह decrease है तो आप इनको check कीज़ेगा तो मारे पास a n plus 1 का difference कितना आएगा तो आपके पास 3 n plus 4 minus आपके पास 2 n minus 9 over 3 n plus 1 just take calcium that is cross multiplication जब कह सकते हैं यह काफी simple है जी आप करने होगे अपने आप ठीकिन मैं जहाँ पर लिखने वाला हूं इसको complete आपके लिए तो आप द्यान से जहाँ पर लिखने ज़ेगा और जहाँ पर मैं मिस्टेक बहुत करता हूं इसलिए अवेर है ना आपने मिस्टेक नहीं करने नेरे यह से हो सकती है ठीक है तो आप उसको प्रेट कर लिजेगा after simplify ज़ती जैसे आप इनकी brackets open करेंगे तो after cutting आप जिदे इसको check कर लिजेगा कर भी लेते हम इसको 6 n square मारे पास आजएगा और जहां से मारे plus plus का 2 n आजएगा माइनस 21 आजएगा माइनस 7 2 इंटो 3 36 माइनस 6 n square हो जाएगा 2 इंटो 4 8 इंटो 8 इंटो 8 आजएगे माइनस 27 इंटो प्लस के 27 आजएगे माइनस 44 इंटो प्लस के मारे पास 36 हो जाएगे ऐसा कुश मट जाएगा मैं इस पर फिर से कहाँ रिपीट करता हूँ कि यह पर प्लस माइनस के जो मेरे मिस्टेक है उसको आप प्लीज चेकल दिजेगा मेरे को मैंशन कर दिजेगा तो आप जहाँ से दिखे 6 n square से 6 n square कैंसल हो रहा है हमारे पास और जहाँ से जदी आप ध्यान देके 2 n प्लस 27 that is plus के 29 n हो रहा है जहां से minus 21 और minus 9 जे भी मारे पास तुझे सारे cancel हो जाएगे 36 minus 7 आपके पास 29 बचेगा और नीचे के आपके पास 3 n प्लस 4 है and साथ में 3 n प्लस 1 है तुझे कैसा एक नंबर है हमारा numerator positive है because n हमारा natural number को जब भी sequence की बात आए तो बेटा आपकी n नाच्रोल नंबर होगी कभी भूल कर मास सोचेगा की n जहां पर integers हो सकती just it is a positive integer only because इसकी definition आप एक बार जाकर देखना part 1 बहां से clear हो जाएगी तो it is always positive जहां पर आपके पास because n positive so this answer is greater than 0 therefore answer greater than 0 meaning क्या हुआ मारे पास कि मारे जो larger वारी term n plus 1 this is greater than n होगी for all n plus to natural number which implies जो मारे sequence n है this is monotonically increasing तो मारा जो first part हमने यहां पर कर दिया monotonically increasing जहींगा बेटा जदी जो monotonically increasing है इसका मेंने क्या होगा इसकी जो first term है वो सबसे शोटी होगी आपकी a1, a2 से शोटी a2, a3 से तो हमने इसको bounded करना है तो आपने इसकी lower bond करने होगी आपने upper bond करने है तो जदी जो increase कर ही इसकी तो first term इसकी सबसे small होगी तो that is a lower bond तो दीगा फूरब हमने second part करना है तो उसके लिए आप a1 चेक कीजिए a1 आपकर क्या वहाँ से आएगा जहाँ पर that is 2 minus 9 and 3 plus 1 that is 4 तो आपके पास केतर आएगा बीटाँ? minus yes, minus 7 ओगर आपके पास जहाँ पर sorry, जहाँ पर 1 हमारे पास तो आपके पास जहाँ पर आजएगा minus 754 तो जह जो a1 है आपकी this is the smallest term आ रहे है तो हमारी जो a p sorry, sequence जहाँ से start हो रहे है so this is less than required to an होगा for all and lost to natural number कि इसके बाद जो भी आपके number आएगे that is आपका a1 तो जह एकुल है a2 इससे लाज जोगा a3 उससे लाज जोगते जैसे जैसे तो दिस इस अब लोर बॉंड आ जाएगे और जैसे लोर बॉंड आगे तो अब आपने अपर बॉंड कैसे करना तो इन इस तरह के special आपने लोंग डिविजन पर जूज करना तो आप इसको डिवाइड कीजिए तो आप इसको जहाँ पर दिवाइड कीजिए मेंटब जब आप दिवाइड करोगे तो आपके पास कैसा अनसा हैँगा तो एक हिंत दे देता हूं घ्यांपे जहाँ पर एक असान सा हिंट है कि जब भी आप डिवाइड करोगे और आपने चैक करना कि जहाँ पर हमारे पास जो अनसर है वो जो कैसा आना चाहिए कि हम निए चॉक्या करना कि हमने इसको बाउंड अब आब सौर तो यह बर करते हैं फिर मैं आपको समझा देता हूं डेका तो जहाँ पर हम जैसे इसको डिवाइड करेंगे जहांपर 2 है न जहांपर 3 है तो हम किसी मुटिप्लाई करें की मारा आप क्या करेंगीन आप टू लुआटरीजनी कर लिजेहांगा जाए से आपके पास अब पर आप चेक लिएगा माइनस के नाइन और माइनस का 2 और 3, that is 27, that is minus I think 29 और 3 हमारे पास आदेगा remainder, तो हमारे पास ऐसा कुछ अंसर आदेगा, तो अब हुआ कि हमारे पास जहां पर आप ध्यां से देखे हैं, तो हमें मालूम है कि any fraction जो आपके पास को भी fraction होती है, जो कि मारा an है, that is जो मारा an है, जो कि इस time आपकी fraction है, जी वाली, 2n-1 और 3n-1 आपके पास any fraction is written as quotient, जो आपके हैं, quotient है, plus remainder, over, आपके पास divisor, that is, ऐसा image को लिख सकते हैं, है, ऐसा हमारी पास होता है, कि मारे पास जो भी term थे, जहां पर an action में हमारी fraction थे, तो जीस से fraction is equal to quotient plus remainder over divisor, तो जी मारे पास क्या बन गया है, कि an is equal to 2 over 3, और जहां से minus आ जो कहा है, 93 over 3 into 3n plus 1, तो आप ध्यान दे जहां से आपके पास क्या आने वाला है, कि आपकी सारे की जहां पर यह एक fix number है, 2 by 3, और इसमें से minus हो रहा है, सब कुछ आपके पास minus हो रहा है, तो आप जैसे आप 1 put कर दें, जहां पर 1 put कर दें, तो जैसे आपके पास 4 into 3 हो जाएगा, और आप इनको minus कर लिजएगा, आपके पास even answer आजएगा, जो भी आपका answer जहां से आएगा, तो अब आप जो n को 1, 2, 3, 4, जो भी put करेंगे, वो सब कुछ आप जहां पर करेंगे, इस number पर करेंगे, जहां पर है, और जैसे इसका जो भी final answer है, वो always आपका 2 by 3 से minus होगा, इसका meaning क्या होगा, यह जो answer, यह वाद answer है, this is always, आपका 2 by 3 से small आएगा, for all n plus to natural number, यह कभी भी equal नहीं आएगा, यह equal कर आएगा आपका, जब आप n को infinity put करेंगे, 1 over infinity, 0 तब तो infinity हम put नहीं करते, हम इस to 2 by 3, तो आप जहां से समझ गया है, कि इसमें से कम हो रहा है, तो उझे always less than होगी, 2 by 3, तो हमारे पास हो कर गया, कि there 4 हमने show कर दे है, कि मारा minus 7 by 4 is less than equal to n, which is further less than 2 by 3, for all n belongs to natural number होगा, तो which in price आपकी sequence है, जो n, it is bounded sequence है, तो यह हमारे plus bounded होगी, तो एक हिंट में आपको और द कि इसा आजाएगा, कि आपने show करना है, और आपको पास कुछ ऐसे sequence हो चुकी है, कि वो पहले से monotonically decreasing है, decreasing है, तो आपने उसकी lower bound find करना होती है, जब वो decrease करती है, तो जो उसकी first time होती, वो maximum होती है, तो उसकी upper bound तो है, उसके बाद उसकी small small जाएगी, तेकिन कहां तक small जा sign वहाँ पर plus का sign आना चाहिए, वहाँ पर plus आजाएगा, अपने आप आजाएगा, तो जब plus आएगा, तो जब plus आएगा, तो वो always आपके पास greater than this first number होगी, वो आपकी lower bound मन जाएगी, जै ऐसा आप कर सलती हो, ठीक है, तो simple सा फंट आपको हम ने दो steps चो कर दिया, कि monotone की भी कर चुके है, हम bounded भी कर चुके है, तो अब एक line लिजी जहाँ पर, कि we know that, आप एक जहाँ पर line दिखने वाले हैं, हम mention कर लेजेगा, कि we know that a monotonically increasing sequence is bounded above, therefore it is convergent, because it is monotonically increasing भी है, साथ में जो bounded भी है, तो which implies the given sequence is the convergent sequence, आपको काफी question जहाँ पर ऐसे आगे, जहाँ पर simply convergent लिका हुआगा, तो आपने ऐसे इसको करना है, जैसे आप करेंगे, कि जहाँ पर पॉस किजिए, तो हम उसको भी discuss करते हैं, तो अब हम क्या करने वाले हैं, हमने जहाँ पर show करना है, कि इसकी जो limit है, वो कहा है, 2 by 3 है, that is, we need to show that in part 3, अगर एन टेंट टो पर 3 as n tending to infinity हमने जह शो करना है, तो अब आप जहाँ पर mind लगाएं कि limit की definition क्या होती है, जदी आप show कर पाएं कि an minus l आपका less than epsilon हो चुका है, for some n greater than equal to m, ऐसा आपने m find कर भिया है, कि जैसे आप उस m से लाजर वाई value लेंगे n, तो इस an और l का difference जदी हमारी पास epsilon से शोटा आ आएगा, so this implies an tending to l, that is our l is a limit point of that number, तो जहाँ पर भी हम सेम करेंगे, इस definition को आपने जर्वी करना होगा, तो आपने ऐसा ही करना है, कुछ ना कुछ, लेकिन हम जहाँ पर मालूम नहीं कि जह नंबर an minus l है क्याँसा, जहाँ पर जदी हम पहले इसको find कर लेते, फिर देखें तो सबसे पहले आपका basic step यह होना चाहिए, कि आपने an minus 2 by 3 को find करना है, कि यह actual में number है कैसा, कि जिसको हमने फसाइलन से शोटा करना है, उसके according क्या हम m को select कर पाते हैं, क्या हम n को find कर पाते हैं, यह आपको question है, आप इतना मत सोची, आप simple देखें, जैसे भी आपके पास क find कर लिजे, तो आपके पास क्या हैगा, 2n minus 9 over 3n plus 1, minus 2 over 3, इसको solve कीजेगा, तो आपके पास यह आजगा, cross multiply, that is 6n, और minus 27, और minus 2n, 2, 6n, multiply के गया, आप that is 3n plus 1 से multiply करना है, तो आपके पास global part बन जाएगा, तो बीची जीकर तो नथिं मट आपके पास आजगा, जहां पर minus 6n, cancel हो के है, और minus 2, that is, आपके पास minus 29 over 3 into 3n plus 1 आजएगा, इस नमबर, और जैसे इसका absolute आप हटाएगे, तो इस इस नमबर कैसा है, कि जी नमबर ऐसा है, अब जहां सी एक twist आपके लिए, कि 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 आपके लि जहां सी एक twist आपके लिए, कि आप, sorry, जहां पर आप चेक लिएगा, कि हमारे पास 3n plus 1 है, 2, almost everything is done, तो ठीक है वेटा, तो जहां पर कोई मिस्टेक होने के चांसिस है, नहीं, ठीक है, तो हमारे पास ऐसा चुक है, 29 over 3 into 3 plus 1, तो अब आपके जो नेक्स अप्रोच है, कि हमन epsilon greater than 0, हमारा जो होगा, now मारे पास जो a-2 by 3 है, this is less than epsilon, तो आपके पास जो epsilon से कब जो small को आएगा, जब इसका जो answer है, वो इस से कम होगा, that is, this now less than epsilon, if मारे पास जो answer है, 2, 9 over 3 into 3 and plus 1, आपके पास less than epsilon आजाएगा, तो जहां सी हमने को हमने एस्टिमेड करना है कि हमारे पास क्यासे होना चाहिए तो एक जहां से दो तरह किसे है कि आप इसको shift कर दे जहां पर एक आपके simple n है तो आप ऐसे इसको simplify करके n को find out कर सकते हैं ठीक है और आप करेंगे तो वहां से mistake तो कोई नहीं होगा आपको कोई रॉंग नहीं करने वाला लेकिंग इसको थोड़ा सा आप और भी चेंज कर सकते हैं कि यह जो नंबर है हमारे पास इस नंबर हम इसको लिख सकते हैं और जो इस नंबर है 29 ओबर 3 इंटू 3N प्लस 1 जदी हम इसके जहां पर आपके पास क्या बिटा ये फ्रेक्शन है डिनॉमिनेटर जैसे आप डिनॉमिनेटर को शोड़ा करते हैं तो आपका नंबर लाज़न हो जाता है मिन इस नंबर हमारा लेस होगा किस से 29 ओबर 3 इंटू 3N से देखें कि जह जование प्लस 1 में लाज़ मैं हमानी अचनपर 1 हटा डिया में हमारी हमानी इस नंबर की जए माल से हमारे पास five हे और यह माल सवाद हाई तो जदी मैं ऐसा कहूं कि मेरा 7 जदी Epsilon से शोटा हो जाए तो automatically आपका 5 ये Epsilon से शोटा ही होगा और 5 होगा तो J भी हो जाएगा तो अब हम बात जहां पर कर रहे हैं कि हम इसको कर देंगे तो this must be less than Epsilon तो हम बात करें कि now this less than Epsilon if हमारा J होगा that is यहां पर if this less than equal to this and further less than Epsilon 29 over 9 N is less than Epsilon जहां से आप N की value find कर लेजें इसको restive local में ले तो आपके पास आजएगा that is 9 N over 29 is greater than 1 over Epsilon और जहां से आपके पास N आजएगा that is आपका जो N है that must be greater than 29 over 9 Epsilon कि जदी आपकी N इस number से greater हो जाए तब हमारा J N minus 2 by 3 Epsilon से शोटा होगा और जदी जदी जएफसाइल से शोटा होगा तो इसको पर limit की definition लग जाएगी अभी हमें M इसके greater चाहिए तो अब हमने यहां पर क्या करना होता M find करना होता तो let us take तो हम जहां पर लेट कर वेते हैं तो let us take M हो मारे पास है just greater than just greater than this number 29.9 Epsilon अनेचर नबर तो let us take M जहां प्राप लिक साथ है M क्या मारे पास natural number है वे टीका? तो हमारे पास क्या होगा तो हम एक जदी इस से भी बड़ा बार नंबर ले ले लें तो इचीज ध्यान से लें कि हमारी N इस नंबर से ग्रेटर होगी तो हमारा काम बढ़ जाएगा और हम एक ऐसा M फाइंड कर लें जो इससे थोड़ा सा ग्रेटर है और साथ में हमारे पास क्या नैश्रल नंबर है तो जदी आपकी N से ग्रेटर होगी तो आपकी N इससे ग्रेटर देन होगी तो आपका G जहां से एपसाइलम इसे को हमने स्वाग करते करते ऐसा किया हुआ है तो हमारे पास यहां पर डेफिनिशन लगें तो इंप्लाइज आपका उन्हों का डिफ्रेंस चाहर करना है उसको निकाल कर रख लिए उसके बाद आप इस डिफ्रेंस को एपसाइलम से शूटार करके जहां से N को फाइंड की जै मैं चीज बताना चाहता हूं कि आप जदी ऐसा नहीं करते तो ना कि यह आप जहां से भी फाइंड कर सकते लेकिन ट्वन्टी नाइन ओबर त्रिय अपसाइलन दैट इस आपका 3N ग्रीटर होगा ट्वन्टी नाइन ओबर त्रिय अपसाइलन माइनस वन और साथ में जहां पर आप डिफाइड कर जाते तो यह भी आपके पास कर साथा होता है ऐसा कोई भी टिचर आपको रॉंग ने कहने ह तो आप जहां से भी कर साथे ड्रैक्ट के इस नंबर आपके पास अपसाइलन तो आप ऐसा जदी महीं करना चाहते है जहां पर करने का प्रपर यह होता कि आप N को इसली फ्राइड कर सकते और जहां से थोड़ा सा उसकी एलसम बगारा आपको माइनस करना होते लेकिन अच्छान नंबर आप जैसे इस नंबर से हम एंप को स्लेट करेंगे कि लार्जर है और जब आपके एंप से बढ़ा होगा और हम इससे बढ़ी तो आटमेंटली एंप इससे ग्रेटर होगा और हमारा कॉस्टन सौल्व हो जाएगा तो आप लीज इसको कर सकते हैं तो आप आप उसको कंप्रोड करके खदम कर देंगे फिनिश कर देंगे और एक एक ग्जाम्पल दे तो जिदो एक्जाम्पल आप खुदी ट्राइग कीजिएगा उस सेम पैटरन है सेम फ्रेंबर को अपनी नोटबर को लिख लीजिएगा अश्चे से संदर से राइटिंग के साथ और मिलfeld को बताना मत भूलना जाधी आप इसको कर पाएं और आपको in future का भी एक्जाम में आगया और आपको टेस्ट में अगर आपने इसको किया तो प्लीज आपको anytime बाह मिलेको messeges कर सकथ भी बता सकते और साथ मे आप Instagram पर भी एड़ो सकते कमउप के साथ और बहन पर हम जिरू आप देने वाले हैं यहां पर इस वीडियो के लिए दन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए और अपनी प्यारी सी स्माइल को बढाई रखने के लिए दन्यवाद ऐसे स्माइल को आप शेर करते रहे हैं फ्रेंड के साथ और ऐसी हम पढ़ते रहेंगे जैसे में टाइम लेगा God bless you and thank you and don't forget to आपको मालूम है क्या करना है just subscribe and share it thank you very much